कुछ अच्छी चीजों के साथ जीवन में बहुत मेत्पुरुन है कि आप अपने जीवन के लक्ष को समझें आपके हमारे जीवन का लक्ष क्या है जीवन का लक्ष खाना कमाना तो बिरकुल भी नहीं हो सकता क्योंकि खाना कमाना तो पसुओं का काम है वो भी खानते हैं, वो भी कमाते हैं उनकी भी फेमिली होती है सब कुछ तो है उनके पास, जो हमारे पास है उनके पास नहीं है, तो वो प्रभु की कथा नहीं सुन सकते आपकी तरह यहां बैठ कर वो भगवान के मंदिर में नहीं जा सकते आपकी तरह वो भगवान की कथाएं नहीं सुन सकते हैं आपकी तरह वो मोक्षि प्राप्ति का लक्ष नहीं बना सकते हैं इश्वर के दर्शन की इच्छा नहीं पाल सकते हैं ये सारी चीजें सिर्फ एक मानव कर सकता है कोई और नहीं कर सकता प्रभू के मंदिर जाना प्रभू की कथाएं सुनना प्रभू से मिलने की इच्छाएं रखना और इच्छाओं के साथ में ऐसा काम करना जिसे प्रभू प्रसन्द हो और हमें दर्शन्द हे मेरे वाई बेन ये संसार एक स्वपन की तरह है यहां पर ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसने रात्री में कभी न कभी स्वपन न देखा हो स्वपन सब देखते हैं उन्हीं स्वपनों में एक जब अच्छा स्वपन आता है तो हम नहीं चाहते कि हमारी आँकें खुलें हम चाहते हैं यह चलता रहा है और यह रेयल्टी हो जाए ये सच्चाई हो जाए लेकिन उनीस स्वपनों में जब बुरा स्वपन आता है तो हम बहुत जल्दी ये चाहते हैं कि हमारी आँखें खुलें और ये सच्च नहो अमीरी गरीवी संसार की एक प्रणाली है, एक पद्धिती है कोई भाग्यवस करम बस अमीर बन जाता है और कोई भाग्यवस गरीव बन जाता है लेकिन अब अमीर व्यक्ति को अपनी अमीरी में भगवान को पाने की कोशिस करनी चाहिए और गरीव को अपनी गरीवी में अमीर लोग तो ये कहके छूट जाते हैं कि हम कहां से भजन करें हम पर तो टायम ही नहीं है हम कैसे कता सुन सकते हैं हमारे पास टायम है नहीं हम तो ब्यस्त बहुत है और गरीब यह कह के छूट जाते हैं महरा लाज पेट वरने का सिष्ट्म दूड़ें कि तुम्हारा धर्म करें इस से अमीर भी नरक में चले गए और गरीब भी नरक में चले गए अमीर के पास सादन है वो चाहे जैसे अमीर लोग इस गौालियर में जो अमीर लोग होईंगे वो क्या सुझते होंगे जो अच्छी सी कॉलोनी हो उसमें मेरा सबसे बड़ा मकान होना चाहिए सबसे बड़ा मकान किस कवर है मेरा सबसे बड़ी गाड़ी किस की मेरी ऐसा भगवान मुझे बना दे ट्राइ भी करते हैं होती भी यह उनके पास गरीब विक्ति कोशिस करता है कि राद दिन कमाओ पेट भरो और सो जाओ और कल फिर कामाई पे जाओ लेकिन अमीरों को एक बात तो सोचनी चाहिए कि अगर ठाकुर जी ने तुम्हें अमीर बनाया है तो ये कॉलोनी तो तुझे एक दिन छोड़ के जानी पड़ेगी और अगर आदमी मर जाए तो ये जो लंबी गाड़ी है इस लंबी गाड़ी में कोई ले जाने वाला नहीं है ले जाएगा मेरे बाबुजी को ये फैवरेट गाड़ी थी बड़ी लंबी बड़े सोख से खरीदी थी बाबुजी मर गए तो चलो समसान तक इस गाड़ी में ले जाए इस पॉसिबल हॉस्पिटल से भी एम्बुलेंस मिलाते है और समसान दूर हो तो आज कल वो मुर्दों को ले जाने वाली गाड़ी आ गई है उसमें ले जाते है हाँ जी के ना जी ये तो आपको बताना पड़ेगा लटके मार रो यार प्यार से बोलो हाँ जी मैं कितने प्यार से पूछ रहा हूँ मरने वाली बात कर रहा हूँ चिता को देखके तो बड़े बढ़ों को ग्यान हो जाता है सच्चा ग्यान आदमी को कहा होता है समसान में जब कोई चिता जलती है न हमारी यांकों के आगे तब पता चलता है यार इसकी तरह तो मुझे भी जलना एक दिन तो मेरे ये सब किस काम का है लेकिन दुरवाग ये है कि हम उस ग्यान को हमेशा नहीं बना पाते हैं बस थोड़ी देर आता है और छूट जाता है ये दुरवाग ये सबसे बना ग्यान है समजान में कि जब सब को मरना ही है और ऐसे ही जलना है तो फिर किस काम का है अज़े तुम लोग जितने भी यहां बैठे हो मुझे छोड़गे मुझे तो छोड़ना पड़ा है कि भला आप एक बताओ कोई भी मरने के बाद एक सुई भी अपने साथ ले जाएगा हमारे बीच में महापौर जी बैठी है महापौर जी भी साइद नहीं ले जाएगा सुई भी न जिजमान ले जाएगा न महाराज भी ले जाएगा मैं अपनी भी कहे रहा हूँ ले जाएंगे हम ले जाएंगे कोई ले जा सकता इसके बावजुद पूरी जिंदगी किसमे लगा दी हमने जब कि मुझे पता है कि सुई की नोक मेरे साथ जाने वाली नहीं है और पूरा जीवन वही संसादन एकत्रत करने में है तेरे पास टीवी सेट है तेरे पास सोफा सेट है तेरे पास मोबाइल सेट है तेरे पास में ये सेट है तेरे साथ में वो सेट है तेरे पास में ये वो सब सेट है उसके बावजुद भी तू इतना बड़ा अपसेट है ये सब सेट होने के बावजुद भी why are you upset my dear because you don't have mentally set mentally you are upset जब सुई की नौक भी मुझे नहीं ले जानी है तो पूरा जीवन तो मैं नहीं कमाई के चक्र में निका ली है किसली है क्यों तो मेरे वाइबेन जब हमें कुछ लेकर ही नहीं जाना तो जो ठाकुर ने मेरे को अच्छा दिया है तो मैं क्यों उसका सदपी और क्यों न करूँ जैसे ये दिव्याय जन हो रहा है एक व्यक्ति ने प्रयास किया और उस अकेले एक व्यक्ति के प्रयास से यहां हजारों हजारों लोगों को यह फल मिला और भागवत सरल गरंत नहीं है बहुत दुरलबे बहुत दुरलब है श्रीमत भागवत कता कस्रवन करना दुरलबे कता लोके श्रीमत भागवत अद्भवा बहुत दुरलब है तो एक व्यक्ति के प्रयास से इतने हजारों लोग आनंद ले रहे हैं तो ये जो पैसा इस कथा में लग रहा है निशित तोर पर ये पैसा इस जिजमान का यहां रहने वाला नहीं है ये साथ जाएगा ये साथ जाएगा इवन आपका जो पैसा खर्चा हुआ है डीजल पैट्रोल में आने में किराएबाडे में जो भी फिरी में तो नहीं आए पैदल चल के आएँ वो एक अलग भी से है लेकिन जो पैदल वो चल के आए बाहनों में रिकसे में थ्रीविलर में गाडी में तो उसमें जितना भी पैसा आपका खर्चा हुआ है वो पैसा भी यहां रहने वाला नहीं वो पैसा भी आपके साथ जाने वाला Because You use money right way आपने सही रास्ते पे उस पैसे का खर्चा किया है गरीव अमीर के पास सादन है वो जा सकता है अच्छे करम कर सकता है लेकिन करता नहीं पैसा आने के बाद भागवत क्या था की बिचार कमाते है होटलों में पार्टी के बिचार जादा आते है हाँ या ना यहां बड़े बुजुर को बैठे है आपने सादी से पहले आपके जमाने में कोई सोचता था सादी के बाद हम घुमने जाएंगे बार आज कल एको सादी के बाद जाते है न टिकेट फिकेट करवा के कहीं घुमने सादी नहीं होती उससे पहले टिकेट कन्फर्म हो जाती है कहां जाएंगे बच्चे घुमने बढ़े पैरिस जा रहा है कि क willingly यूरोप ट्रिपढे जा रहा है कि कि यूरोप यूरोप टृब पे चले जाएंगे तो जिंददि बार यूरोप नहीं नाचेगाएं इनके माइंड में यासने की बात नहीं समझने की बात जैसा देखेगा वैसा ना करेगा साधी के तुरंत बाद भेज़ देना चाहिए अब केदानात की चड़ाई करके जा दर्सन करके आ समझ में आ जाएगा जीवन किसको कहते है जाएंगे नहीं जाएंगे